आप भी यूपी टेट Exam Pass कर सकते हैं। कुछ टिप्स बता रहे हैं, इनको फॉलो करिए आप। देखिए, जो भी टिप्स बताए जा रहे हैं ये छः टिप्स हैं। इनको अगर आपने फॉलो कर लिया तो आपको किसी भी कोचिंग जाने की ज़रूरत ही नहीं है। आप सेल्फ स्टडी से ही अपने सब्जेक्ट पर पकड़ बना सकते हैं और यूपी टेट को पास कर सकते हैं। सबसे पहला है नियमित स्टडी करना है, ठीक है। आपको क्या करना है, डेली स्टडी करना है, रोज़ कुछ ना कुछ पढ़ना है। दूसरा है रोज़ नया सीखना है, मतलब डेली आपको चाहे हिंदी हो, चाहे अंग्रेजी हो, चाहे गणित हो, जो भी सब्जेक्ट है उसमें से आप रोज़ कुछ ना कुछ अपने माइंड पे पूरा वो कॉन्सेप्ट क्लियर करिए, समझिए उसको, रोज़ नया सीखिए। तीसरा है नोट्स तैयार करें। जो भी पढ़ रहे हैं आप उसमें से नोट्स बिल्कुल तैयार करके आगे पढ़िए उसको। नोट्स बनाने से ये सहायता मिलेगी कि जब भी आप उसको रिवीजन करेंगे तो आपको पूरी बुक नहीं खोलनी पड़ेगी, आप उसी नोट से ही सारा रिवीजन कर सकते हैं। चौथा है हर टॉपिक को कॉन्सेप्ट वाइज समझें, यानी पूरी अगर बुक जैसे आप पढ़ रहे हैं तो उस पूरी बुक को तो एक बार में आप समझ नहीं पाएंगे, तो हर टॉपिक को कॉन्सेप्ट वाइज समझें तो इससे आपको आसानी से समझ में आएंगी बातें। अगला है पांचवा नंबर, रिवीजन करें, यानी कि आपने जो भी पढ़ा हुआ है उसका रिवीजन बहुत ज़रूरी है। आपने आज पढ़ लिया और एक महीने के बाद फिर आप उसको पढ़ेंगे तो वो पूरा भूल जाएगा, तो इसलिए आज आपने पढ़ा है उसको दो तीन दिन के बाद तुरंत रिवीजन करें। अगला है प्रैक्टिस सेट सॉल्व करें। इससे क्या होगा कि आपकी जो है कंसिस्टेंसी बढ़ेगी। आप प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करेंगे तो आपका जितना भी माइंड सेट है वो पूरा एक्टिव रहेगा और आपकी प्रैक्टिस से ही आपके प्रश्न सॉल्व करने की जितनी भी गति है वो बरकरार रहेगी। तो ये हो गए छः टिप्स। अब देखिए आपको क्या करना है, अब क्या नहीं करना है, ये बहुत ज़रूरी है। क्या नहीं करना है, आपको हर समय मोबाइल चेक नहीं करना है, ठीक है। हर समय मोबाइल चेक करने से क्या होगा, माइंड डिस्टर्ब होता है, तो आपको हर समय मोबाइल चेक नहीं करना है। दूसरा है सोशल ऐप्स अनइंस्टॉल कर दें। जितने भी फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, ट्विटर है या अदर जो भी सोशल ऐप्स है उसको अनइंस्टॉल कर दें। इससे दिमाग पे एक्स्ट्रा जो है बर्डन बढ़ता है। अगला है आलस हावी मत होने दें। दिमाग पे अगर आलस हावी हो रहा है उसको बिल्कुल भी हावी मत होने दें, आलस ही विनाश की जड़ है। अगला है टीवी, क्रिकेट, फिल्म, इन सब से क्या करना है, दूरी बना के रखना है, ठीक है। टीवी हो गया, बहुत ज़्यादा क्रिकेट, आईपीएल, इन सबसे बिल्कुल दूरी बना के रखिए। जब आपका कैरियर बन जाएगा तब ये सब चीज़ें अच्छी लगती हैं। अगला है जो जीवन में घटित हो रहा है, ठीक है, जैसे कि कुछ पुरानी ऐसी बातें होती हैं जो जीवन में घटित हो गई हैं, तो अब क्या करना है, उसी को लेकर के बैठे रहो, समय बर्बाद करते रहो, तो ये चीज़ें आपको नहीं करना है। तो जो जीवन में घटित हो चुका है उसको याद करके समय बर्बाद बिल्कुल ना करें। इसके बाद है शादी समारोह कम से कम अटेंड करें, ठीक है, शादी समारोह है जो उनको कम से कम अटेंड करें। इससे क्या होगा, आप नए नए लोगों को देखेंगे, आपके अंदर हीन भावना प्रकट होगी, इससे आपका जो है मनोबल कम हो जाएगा। तो, तो इसलिए क्या है कि शादी समारोह और दोस्तों से इधर उधर की बातें, गपशप, ये सब बिल्कुल ही कम कर दें, दूरी बना के रखें। तो इस प्रकार से आपको इन छह टिप्सों को अपनाना है। इसके बाद देख लेते हैं कि अब आप अपने सब्जेक्ट पर कैसे पकड़ बनाएंगे। देखिए क्या होता है कि गणित जो है सबकी लगभग कमज़ोर ही कमज़ोर रहती है। उसमें क्या होता है, गणित में किसी के आठ आ रहे हैं, किसी के दस आ रहे हैं, किसी के बारह आ रहे हैं, किसी के पंद्रह आ रहे हैं, सबका ऐसे ही हाल रहता है। तो अब क्या करें, अब अच्छे नंबर कैसे आएंगे? तो इसके लिए आपको क्या करना है कि जो जो भी सब्जेक्ट आपका मजबूत है, जिस सब्जेक्ट में आपकी अच्छी पकड़ है, उसको आपको और मजबूत करना है, ठीक है, उस पर आप और फोकस डालिए। तो जो यहाँ पर वीकनेस हो रही है गणित की, उस वीकनेस को आप वहाँ पर कवर कर सकेंगे, ठीक है। तो इसमें से क्या करना है आपको, देखिए बाल विकास है जो, तो उस पर आप ज़्यादा फोकस करें। तो इसमें से आप क्या करेंगे, बाल विकास में तीस में से आप ला सकते हैं छब्बीस, छब्बीस प्रश्न आप सही कर सकते हैं। इसके बाद हिंदी में, हिंदी भाषा जो है उसमें से भी आप 25 से 26 प्रश्न सही कर सकते हैं। इसके बाद है अंग्रेजी या संस्कृत जो भाषा होती है दूसरी भाषा, उसमें से भी आप 24 से 25 प्रश्न सही कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद पर्यावरण है, पर्यावरण में 30 में से आप 25 प्रश्न को सही करने की कोशिश करिए कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न हमारे सही हो जाएं। तो इस प्रकार से अगर आप इन सभी विषयों पर फोकस कर लेते हैं तो आपके कितने अंक हो गए, इन सभी को अगर ऐड करें तो ये हो गए आपके सौ प्रश्न आपके सही हो गए, ठीक है, सौ प्रश्न सही हो गए। अब मान के चलिए जो पांचवा सब्जेक्ट है गणित, उस गणित में आपके आए कितने, आठ, तो टोटल प्लस आठ और जोड़ दीजिए तो कितने हो गए, एक सौ आठ।
तो बन गई बात। तो इस प्रकार से आपको क्या करना है कि जो आपके मजबूत हैं विषय, बाल विकास हो गया, हिंदी हो गया, अंग्रेजी हो गया, ठीक है। अब इसमें से भी आपके ऐसा हो सकता है कि कोई और भी एक और कोई वीक पॉइंट सब्जेक्ट हो, तो उसमें से क्या है कि फिर जो दूसरा सब्जेक्ट है उसको फिर और ज़्यादा कवर करिए, ठीक है। तो इस प्रकार से आप यूपी टेट को बहुत ही आसानी से पास कर सकते हैं।